होता है गुरु बिन माला फेरते गुरु बिन देते दाने गुरु बिन दोनों निस्पल हैं चाहे पूछो वेद पुरान तो दर्व यग से ग्ञान यग स्रिष्ठ है उस ग्ञान यग को समझ कर तू फिर क्या बता है चौथे जैगे 32 में सलोक में कि जो 35 से लेकर 31 तीस तक जो ग्यान दिया है जिसमें धार्मिक अनुष्ठावनों का जेकर किया है इस परकार की जो साधनाए है वो उस सचिदा नंद घन ब्रम की वाणी में विस्तार से कही गई है देखिएगा श्रीमत भगुत गीता इसके वही चौथे जाएगा ये देखिएगा 32 में सलोक में यहां जो गड़बडी नों ने की है ये दिखानी अनिवारिये है ये चौथा जाएगा और ये 32 में सलोक है ये इसमें बरमने मुखे सब्द है बरमने मुखे एवं बहु विदा यगा वितता बरमने मुखे करमजान विधितान सर्वान एवं ग्यातवा विबोकस से इन्होंने अन्वाद किया है इस परकार और भी बहुत तरह के यग यहां गड़बड कर गई ये बरमने मुखे कारत रख दिया वेद की बाणी में एथ तेरा गज़बड बहुत अपने आत्मों इस बरमने का निरने करेंगे इन्ही के द्वारान वाद में यहां ये विजलित होगी यहां देखियो सत्तर में अज्धाय का और तेईस मासलोग है श्रीमत भगत गीता अज्धाय नमर सत्रा का और ये तेईस मासलोग है इसमें क्या कहा है कि ओम तत सत इती निर्देसा है बरमना है बरमना है तिर्विदा है समर्ता है ये बरमना सबद यहां भी है परमना तेन वेदा चाह सो युगा चाह विहितापुरा परमना माने विद्वान पुरुष smashदार वेक्ती स्रिश्टी की आदिमे तेन वेदा इसी ग्यान के आधार से अपने धार्मिक नुश्ठान किया करते थे यहां कहा लिखा है इनू नुवाज किया है कि ओम तत सत ऐसे तीन परकार का बिर्मने यहां बिर्मने का रसे लिखे है सची दानंद घान बिर्म का बिलकुल सही अन्वाद किया है अब बिर्मने है बगवान और बिर्मने का रत वेद नहीं हो सकता वेद है बगवान का विध्धान जैसे एक राजा राजा का विध्धान तो राजा का अर्थ विधान नहीं हो सकता किसी भी लेख में, किसी भी किसी भी वर्नन में तो बिरमने कार्थ उन्हों ने गल्द कर दिया वहाँ पर, चौप्थे जाएगे 32 में स्लोक में वेद की वानी कर दिया यहां गीता ग्यान दाता कहता है कि ओम तद्सत ओम तद्सत उती न्तिरविधर समरते जा भी हरते है ब्रहमना, तेन वेदा, चईगा, चईवेइगे, पर्वृटा पुरा इसका अर्थ यह लेकि लिखा, कि ओम तद्सत ऐसे यह तीन परकार का सचिदानंद घनबरम का नाम कहा है यह न्रदेश सब्दनाम नहीं होता इसका नैसे यह होता है के साचिदानन्द घंबरम प्रमात्मैन प्रमकसर ब्रमकुपाने के दिए इस ओम तत्सत केवल इसका ही न्रदेश है तीन परकार से सिम्न करने का तिरॲिध है आप जी को पता है जिनको तीनों नाम मिल गए हैं यह दास ने दिये हैं वो तीन परकार से उनका सिमन होता है तो हमने यहाँ से लेना है कि बर्मने माने सचीदानंद घन बरम की वाणी में यहां आप लेख लेजिए इस कारथ सचीदानंद घन बर्म की वानी, सचीदानंद घन बर्म की मुखे माने वानी में, मुखे कारथ होता है, उनके मुख कमल से बोली गई, मुखारविन से उचारित वानी, वचन, वो कबीर वानी है, तो प्रमात्मा स्वेम आते हैं, जैसे आप जी रगवेद मंडल नमबर 9, सुक्त नमबर 86 के 27, और सुक्त नमबर 82 के इसी मंडल के 1, 2, 3, मैं सबस्ट पर पढ़ा कि वो प्रमात्मा आता है, वो ग्यान उपदेश देता है, उच्छारन उच्छे सवर से बोलता है, उसमें ग्यान कंपलीट है, वि स्टार से कहे गए है, इस परकार और बहुत से बहुत रह के, बहुविदार, बिन-बिन परकार के यग, उस सचीदानन्द घंब्रम की वानि वेद की वानि में नहीं सचीदानन्द घंब्रम की वानि में विश्तार से कहे गए है उन सब को तू करम जान यानि करम किरिया करके ही उस करने होते है मन इंद्री और सारीरी किरियां द्वारा संपन होने वाले जान विधी मानजाद इस परकारततव से जानकर उनके अकुम इसत्थान दोरा यारू उनके अधर से करम बंदन से सर्वता मुक्त हो जाएगा त्यरा पूर्ण मुक्त हो जाएगा अब 33 में ये बताया है कि अरजुन सरे शरियान दर्वेमियाद यगात ग्यान यगाः परंतम है परंतम अरजुन इस दर्वे से होने वाले अनुष्ठान जैसे कि ता दान कर दिया कि ता कोई दारमिक से ट्रेक्टर बनवा दिया इस से सरियान ग्यान यग दर्वेमियाद यगात इस दर्वेमियाद यग से सरियान कुंसिसरेश्ट है ग्यान यग शर्वम करम अखीलम पार्थ ग्याने प्री समाप्यते यानि उस ग्यान करम में फिर सारे बर्मना बठकना रूपी जो करम हम करते हैं ये सब समाप्त हो जाते हैं फिर डले नहीं डोता पराणी परन्तम है परन्तम अर्दुन दर्वे में यग की अपेकसा ग्ञान यग यानि सचीदा नंद घनबर्म की वारणी में जो विस्तार से ग्ञान का है वो अत्यंत स्रेश्ट है तथा यावन मातर यावन मातर सभी पूरण रूप से करम ग्ञान में समाप्त हो जाते हैं यहानि जो क्रिया हम करते हैं फिर भूटले नि理 होते हम अपने वही काम करते हैं जो विध्यवत होते हैं इसकारती है अब 34 में कहाँ है कि उस तत्व ज्यान को रिखा गया है जो गीता ग्यान से अलग है उस ग्यान को तू तत्वय दर्सी ग्यानियों के पास जाकर समझ उनको भली बाती डंडवत प्रणाम करने से उनकी सेवा करने से और कपट छोड़कर सरलता पुरुवक परसंद करने से ये परमातम तत्व को भली बाती जानने वाले ग्यानी महातमा तुझे तत्व ग्यान का उपदेश करेंगे पुन्यात्मो ये वही पुवितर सद्गरंथ है जिसको हम शिरोधारिये मानते रहे हैं और मानते हैं आज ये हमें क्या बतारा चाहते हैं कि गीता ग्यान दाता अपने से अन्य कोई और सचीदानंद घंब्रहम उसके दोरा दियेगे ग्यान के बारे में बता रहा है कि उसको मैं नहीं जानता उसको तत्व दर्सी संत से पूछो अब वो तत्व दर्सी संत हैं कैसे आप देखो जहां भी हम जाते हैं सभी संत हमने तो अच्छे लगते हैं बड़ी आग्यान बताते हैं अच्छे उनकी बोलने की सहली होती है हम प्रमात्मा के पैसे होते हैं तो हम कैसे डिफरेंसियट कर सकते हैं कि ये संत है, ये आशंत है ये तत्व दर्सी संत है या नहीं है उसके लिए हमारे लिए सास्तर ही प्रमान है श्रीमत भगुत गीता धाय नमबर 15 के सलोक नमबर एक से लेकर चारब तक इसको समझने से पहले थोड़ा सामने ये देखना होगा के रजगुन बिर्मा है सत्गुन विश्मु तमगुन शिवजी श्रीमत भगुत गीता धाय नमबर 15 के सलोक नमबर एक से लेकर चारब तक इसको समझने से पहले थोड़ा सामने ये देखना होगा के रजगुन बिर्मा है सत्गुन विश्मु तमगुन शिवजी तो इसके लिए भी हम सत्गरंथों का इसाय होग लेंगे ये पवित्र स्री मद देवी भागवत इसमें संस्कृत भी साथ है सबसे बड़ा हमें लाब ये हो रहा है कि अभी तक प्रमात्मा की दिया से सत्गरंथ जीवी थैं नहीं तो अभी कुछ दिनों के बाद क्या होता कि संस्कृत समाप्त हो जाते क्यों हिंदी में वो गट्ट अपना तोड़ा मोड़ा अनवाध हमारे को प्राप्त होता इसमें संस्कृत भी साथ है अत्देवी भागवतम अत्देवी भागवतम भासा टीका सभास टीकम सेमाप्तम ये है खेमरा सेकर संदास परकासन बंबई चार इसके तीसरे सकंद में ये देखिएगा श्री मज़ देवी भागवते भासा टीका युकते तृतिय सकंद है प्रारंबते और इसमें ये तीसरा सकंद है देवी भागवत प्रिष्ट ग्याराप है अध्य है नमबर पांस इसका सलोक नमबर हम आठ पड़ेंगे सातमा ये समापत हो जाता है आठमा ये प्राहर मता है हे मता है संकर भगवान अपनी मादुर्गा किसे परसन कर रहा है प्रार्थना कर रहा है हे मता है ये धी हमारे उपर सदा आप दया युक्त हो तो हम को तमोगण में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगण और हरी सतोगण क्यों पर धान किया है फिर देखिएगा हे मता है ये आठमा प्रार मुता है हे मता है ये धी हमारे उपर सदा आप दया युक्त हो तो हम को तमोगण में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगण और हरी यानि विश्णू को सतोगण युक्त क्यों किये है युक्त किये है अब संस्कर्ट भी देखेंगे हम क्योंकि इसमें सबसे बड़ा फाइदा ये होगा कि हम संस्कर्ट भी पढ़ सकते हैं यदी दया दर्मना ये सातमा सलोक समाब तो आठमा प्राम होता है यदी दया दर्मना ये सिदाम भी के कथम एहम वहीत है चाए मैं क्यों बना दिया तमोगुन संकर्भवान करें मैं तमोगुन क्यों बना दिया और कमल जै कलम कमल से उत्पन होने वाले बिर्मा को कमल जै रजोगुन संभाव संभाव है मैंने उत्पन कर दिया कमल जै कमल से उत्पन होले बिर्मा को आपने रजोगुन क्यों बना दिया और सूवी हीता एक किमू सतोगुन हरी विश्णों को आपने क्यों सतोगुन उत्पन कर दिया इती सिद्धम रदगुन बिर्मा है सत्गुन विश्णु तंगुन शिवजी अब हम आते हैं इस पवितर सत्गरंथ श्रीमद भगवत गीता जी को अध्याय नुमर पंद्रा का स्लोक नुमर एक से लेकर चार तक को विश्थार से पढ़ेंगे पुनियातमा हम पहले गीता जी के प्रती दिन नित पाठ किया करते थे रूची बढ़ती थी प्रती दिन करते थे और यो यह पता निताज में लख्या के है अरीब वही सदगरन्थ आपके समक्स विद्ध जो ना सोलूसन अन्वाद के साथ आपको पढ़ा जार है लाब तो वही होगा जो पहले समझते थे ग्यान यक का लाब तो है पर यिथारत ग्यान होगा अब पहले ग्यान था को नि और पढ़ते पढ़ते थे अब ग्यान भी लाब भी है और समझ भी रहे देखिएगा अज्जाय नंबर पंद्रा का स्लोक नंबर एक से चार अथ पंच दसो अज्जाय पंद्रमा ज्जाय ये पंद्रमा ज्जाय इसका पर्थम मंतर है उर्धव मूलम उर्धव माने उपर उपर को मूल माने जड़वाला अधै साखम नीचे को साखा वाला असवथम प्रहू अव्यम ये पीपल का एक वरक्स मजबूत वरक्स अविनासी कहा गया है ये सम्झेलो शंशा रूपी वरक्स है ये चंदासी यस्या परणानी